नमस्कार स्वागत है आपका जे जे अन नियूज में मैं हूँ आपके साथ पूजा भट तो चलिए दिन की शुवात करते हैं देश और विदेश की कुछ मुख्य खबरों के साथ दिली में भाजपा की राष्टी कारेपरणाली की बैठक के आखरी दिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पार्टी के उन नेताओं को नसीहत दी जो मुस्लिम समाज की बारे में आए दिन बयान बाजी करते हैं साथ ही उन्होंने कहा लोगसभा चुनाओं में सिर्फ 400 दिन बचे हैं ऐसे में पार्टी के हर एक पदादी कारियों और कारेकरताओं को एक एक बोटर से मिलने उनके दरवाजे तक जाना चाहिए पाकिस्तान के प्रधान मंत्री शैबाज शरीफ का एक बड़ा बयान सामने आए जिसमों उन्होंने भारत से शांती की गुहा लगाई पाकिस्तानी प्रधानमंत्री ने अल अर्विया को दिये इंटर्व्यू में भारत के प्रधानमंत्री नरेंदर मोदी से हर समस्या में बाचीत करने के लिए तयार करने की बात कही शैबाज शरीफ ने कहा कि वो भारती नेत्रित्व और प्रधानमंत्री नरेंदर मोदी से अपील करते हैं कि उन्हें मिलकर बादचीत की मेच पर बैठ कर हर मुद्दे को हल करने की कोशिश करनी चाहिए चीन में 8 जनवरी को जीरो कोविट पॉलिसी खत्म होने के बाद देश में आने जाने वाले लोगों की संख्या 5 लाग पार हो चुकी है जो कोविट पॉलिसी लागो होने से पहले वाले समय में 48 प्रतिशत जादा है चीन के नैस्नल इम्रिगेशन एड्मिनिस्टेशन ने इस सुधाकर सिंग लगाता नितीश कुमार के खिलाफ मोर्चा खोले हुए है आरजएडी ने सुधाकर सिंग से 15 दिन में जवाब मांगा है आम आद्मी पार्टी पर विश्वास जताते हुए दिल्ली और पंजाब की जनता ने वर्षो पुरानी जमी जकडी पार्टी भाच्पा और कॉंग्रेस को बाहर का रास्ता दिखा दिया है दोनों ही प्रदेशों का मोडल संपूर्ण देश में पसंद किया जाने लगा है जो एसीपी की जैपूर टीम ने दो करोड की रिस्वत के मामले में अजमेर की बड़ी कारवाई की है ऐसी ही नहीं एसोजी की एडिशनल एसीपी दिव्या मित्तल को अजमेर इस्तिल उनके निजी आवास पर तलाशी लेने के बाद गिरफतार किया है भारत और न्यूजिलेंड के बीच तीन वंडे मैचों की सिरीज का पहला मुकाबला 18 जनवरी को हैदराबाद में खेला जाएगा एक दिवसी सिरीज में दोनों टीमों के बीच रोमान्चक मुकाबले होने की उमीद है भारत ने हाल ही में श्रीलंका को वंडे सिरीज में 30 से क्लिप स्पीच किया था उधर न्यूजिलेंड की टीम भी पाकिस्तान को हराने के बाद भारत दोरे पर पहुँची है भारत में इस वक्त कडाके की ठंड पड़ रही है मैदानी इलाकों से लेकर पहाडी राज्यों तक मौसम की मार पड़ी है हाला कि मौसम विभाग ने बताया कि कल भारत को कब शीतलहर से राहत मिलेगी इसी के साथ मौसम विभाग ने बारिस का भी अलर्ट चारी किया है फिलहाल सुभा की मुख्य खबरों में बस इतना ही बाकी की तमाम खबरों के लिए आप देखते रहिए जे जे न्यूज धन्यवाद